तो दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे, क्या आपका background verification आपका manager या स्किप लेवल manager, यानी कि आपका जो manager होगा, फिर हो सकता है सीनियर manager हो, हो सकता है आपके वीपी हो, क्या आपका वो background verification बचा सकते हैं जॉब के लिए? बचाना इन द सेंस कि आपने कुछ भी fraud किया है, आपने एक्सपीरियंस ज़्यादा दिखाया है, कम दिखाया है, आपने सैलरी फेक दिखाई है, तो उस केस में क्या manager आपके background verification बचा सकते हैं? तो उसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में discuss करेंगे आज। भी कभी भी कोई फेक एप्लीकेशन वहाँ पे लगाते हो, experience letter, salary slip, offer letter, कुछ भी, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि ये सब काम ना करें, वहाँ पे फेक एप्लीकेशन वगैरह ना डालें। एंड इन केस इस केस में होता क्या है कि आपका जो background verification होता है वो इनिशिएट होता है कंपनी की तरफ से, और इसके बाद में फॉर एग्जांपल मैं मान के चलता हूँ कि आपने सैलरी फेक बताई है और वो background verification में निकल आया। उसके बाद क्या होता है कि जैसे कोई वेंडर है, कोई आउटब्रिज है या आई वेरीफाई है या और भी कोई background verification की कंपनी है, कोई भी एक वेंडर ले लेते हैं एक्स वाई जेड, तो उसमें क्या होता है कि वो एक रेड फ्लैग देते हैं आपके एचआर टीम को, यानी कि आपके ऑफिस में, आपकी कंपनी में जहाँ पे आप रिसेंटली काम करने वाले होते हो या हो सकता है वहाँ पे आप कर रहे हो। इसके बाद क्या करती है कि वो एचआर टीम देखती है कि रेड फ्लैग है और किस कारण से है, ये उसका रीज़न है। उसके बाद वो उसके एचआर टीम आपके manager को बताती है, जिसको आप रिपोर्ट कर रहे हो तो इस बंदे ने ये फेक किया है और उसको हम टर्मिनेट कर रहे हैं। अब बात आती है टोटल manager के ऊपर, क्योंकि बचा background verification, तो उस केस में होता क्या है कि मैं आपको क्लियरली बता दूं कि जी हाँ, आपका manager आपका background verification बचा सकता है अगर आप उस कंपनी के लिए बहुत लॉयल एम्प्लॉय हो, बहुत अच्छा काम करते हो। अगर मान लो मैं फॉर एग्जांपल मान के चलता हूँ कि वो कोई कैंडिडेट एक हायर करने वाले थे 20 लाख के पैकेज पे और आपको उन्होंने हायर कर लिया 6 7 8 लाख के पैकेज पे, तो मतलब 13 लाख का सीधा सीधा यहाँ पे डिफरेंस हो गया। और वो जो 6 7 8 लाख का बंदा जो भी होगा, कोई भी एबीसी बंदा होगा, वो 20 लाख पैकेज के बराबर अगर काम कर रहा है, उसके बराबर अगर वो टास्क दे रहा है, सारा कुछ दे रहा है, तो कंपनी वो चीज़ भी स्किप कर देती है। और होता क्या उस केस में कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके manager को लेनी होती है। अगर आपका manager एग्री कर जाता है कि ठीक है, इन फ्यूचर अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं इसकी सारी जिम्मेदारी लेता हूँ, तो उस केस में क्या होता है कि आपका background verification स्किप हो सकता है और आपकी जॉब बच सकती है। यहाँ पे होता क्या है, जो रियल टाइम सिनेरियो होता है उसमें होता क्या है कि एचआर टीम के पास आता है, एचआर टीम डायरेक्ट बोलती है हम टर्मिनेट करेंगे, आप रिजाइन डाल दो, एंड manager के पास भी वही जाता है। तो क्या होता है कि जो आपके manager होते हैं तो वो मना कर देते हैं कि नहीं, मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकता हूँ किसी भी चीज़ की। अब आप खुद सोचो, आप अगर एक manager हो किसी ऑर्गेनाइजेशन का और कोई नया बंदा आया, पंद्रह दिन बीस दिन या एक महीने काम किया और इसके बाद उसका background verification फेल हो जाता है किसी रीजन से, क्या आप ये बोलोगे नहीं नहीं मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ, छोड़ो बाद में जो होगा वो देख देख लिया जाएगा। आप अपनी जॉब रिस्क पे नहीं डालोगे तो वही केस उनके साथ होता है। बट कोई बहुत ज़्यादा क्लोज होता है तब वो चाहे manager तो आपकी जॉब बचा सकते हैं और ये हंड्रेड परसेंट श्योर होता है। वो चाहे यहाँ पे एक एमएनसी कंपनी हो, चाहे एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे फॉर्चून 500 कंपनी हो, कोई सी भी ऑर्गेनाइजेशन हो, आपका manager आपकी जॉब बचा सकता है। बाकी अगर आप technical support, desktop support, IT support में अगर आप जॉब सर्च कर लो तो नीचे मैंने कुछ बेस्ट Questions दिए हुए हैं जो कि आपको वो 99% मिलने वाले हैं इंटरव्यू में। एंड मेरा एक बेस्ट रिज्यूम है, आप चाहो तो उसको चेकआउट कर सकते हो, जो कि आपको 100% shortlist कराएगा आपके इंटरव्यू में। मेरा नाम है shubham, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like and subscribe. Thank you so much for coming here.